hello friends, आज के इस video में हम public policy के अलग-अलग मॉडल्स को समझेंगे। public policy को बनाने के लिए कई सारे मॉडल्स अवेलेबल हैं, जिसमें से सबसे पहला मॉडल है इंस्टीट्यूशनल मॉडल, संस्थागत मॉडल।
इस मॉडल में ऐसा माना जाता है कि जो इंस्टीट्यूशंस हैं, स्पेशली जो गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस हैं, सरकारी संस्थाएँ हैं, उनका public policy बनाने में एक इंपॉर्टेंट रोल होता है।
और जितनी भी पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ हैं वो पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस जैसे कि एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेचर, जुडिशरी, ब्यूरोक्रेसी और जो रूरल एरियाज़ वगैरह में जो इंस्टीट्यूशंस होते हैं उनके द्वारा की जाती हैं और इन्हीं गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस के द्वारा public policy को बनाया जाता है। ये मानता है कि public policy और जो ये गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस हैं उनके बीच का जो रिलेशन है वो बहुत ही क्लोज है, बहुत ही ज़्यादा करीबी संबंध है। इसके अनुसार जो गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस होते हैं वो public policy को तीन स्पेशल कैरेक्टरिस्टिक्स देते हैं, मतलब तीन विशेषताएँ प्रदान करते हैं। पहला है लेजिटिमेसी, दूसरा है यूनिवर्सैलिटी, तीसरा है कोअर्जन। पहले का मतलब है कि जो गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस होते हैं, सरकारी संस्थान होती हैं, वो public policy को वैधता प्रदान करती है, लेजिटिमेसी प्रदान करती है। इसके अलावा public policy में यूनिवर्सैलिटी होती है, मतलब जो गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस होते हैं जब वो कोई भी public policy बनाते हैं तो वो सबके लिए बनाते हैं, कोई किसी एक स्पेशल वर्ग के लिए नहीं, सबके लिए। इसके साथ ही उस public policy को लागू करवाने के लिए सरकारी संस्थान बल प्रयोग भी कर सकते हैं। तो ये तीन स्पेशल कैरेक्टरिस्टिक्स इंस्टीट्यूशंस देते हैं। तो इंस्टीट्यूशन मॉडल में, इंस्टीट्यूशनल मॉडल में मेन चीज़ यही है कि public policy बनाने में इंस्टीट्यूशंस का, स्पेशली गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस का बहुत ही बड़ा रोल होता है। दूसरा है रैशनल मॉडल। थॉमस डाई के अकॉर्डिंग रैशनल मॉडल वो मॉडल है जिसमें एक रैशनल public policy बना, बनाई जाती है। रैशनल public policy का मतलब है एक ऐसी पॉलिसी जिसमें सरकार कम से कम लागत लगाए और अधिक से अधिक लाभ यानी कि प्रॉफिट प्राप्त करे। मतलब थॉमस डाई कहते हैं कि रैशनल मॉडल वो मॉडल है जिसमें एक ऐसी पॉलिसी बनाई जाती है जिसमें लागत कम हो, इन्वेस्टमेंट कम हो और उससे प्रॉफिट बहुत ही ज़्यादा हो। तीसरा मॉडल है एलिट मॉडल, अभिजात मॉडल।
अभिजात मॉडल का मतलब होता है कि जो public policy है, जो डिसीजन मेकिंग है, उसमें एलिट पीपल्स का, जो अभिजात वर्ग के लोग हैं, अमीर लोग हैं, उनका डोमिनेशन है। मतलब जो डिसीजन मेकिंग है, निर्णय लिया जाता है, जो ये प्रक्रिया होती है, उसमें एलिट पीपल्स का डोमिनेशन है, प्रभुत्व है। और जो सरकारी ऑफिसर्स वगैरह होते हैं या जो लोग भी ये public policy बनाते हैं, वो लोग एलिट पीपल्स के इंटरेस्ट को पूरी तरह ध्यान में रखते हैं और उन्हीं के इंटरेस्ट को, उन्हीं की इच्छाओं को public policy में शामिल किया जाता है। थॉमस डाई कहते हैं कि जहाँ पर भी ये मॉडल पाया जाता है वहाँ पर हमें पता चलता है कि वहाँ के जो लोग हैं, जो आम लोग हैं, वो public policy के बारे में कोई भी जानकारी नहीं रखते हैं, वो जागरूक नहीं हैं। तो एलिट मॉडल में अभिजात वर्ग के लोगों की इच्छाओं पर ज़्यादा से ज़्यादा बल दिया जाता है और नीतियों में उन्हीं के इंटरेस्ट को शामिल किया जाता है। अगला मॉडल है इंक्रीमेंटल मॉडल, अभिवृद्धि मॉडल। इसको चार्ल्स लिंडब्लूम ने पेश किया था। ये जो मॉडल है वो जो अभी हमने रैशनल मॉडल पढ़ा उसके अपोजिट है ये। मतलब चार्ल्स लिंडब्लूम ने रैशनल मॉडल की आलोचना करते हुए, उसका क्रिटिक करते हुए इस मॉडल को पेश किया था। देखो, रैशनल मॉडल क्या कहता है कि लागत कम करो और ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट करो, तो ये थोड़ा सा अच्छे से एक्सप्लेन करता है। इंक्रीमेंटल मॉडल सरकार को थोड़ा सा दिशा निर्देश दे देता है कि जब हम नीति बनाते हैं, पॉलिसी बनाते हैं, तो कई सारी बाधाएँ, कई सारे बैरियर्स हमारे सामने आते हैं, कई सारी चीज़ों की कमी होती है, कई सारे लिमिटेशंस होते हैं, कई सारी फाइनेंशियल बैरियर्स होते हैं। तो ये सारी चीज़ें होती हैं जिनको ध्यान में रख कर हमें आगे इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट कमाना चाहिए, बट इन सभी चीज़ों को ध्यान में रखना चाहिए। इसके अलावा ये मॉडल बहुत ही कम परिवर्तन करके एक नीति को लागू करना चाहता है। देखो, रैशनल मॉडल कुछ भी परिवर्तन नहीं करना चाहता, बट ये मॉडल थोड़ा बहुत परिवर्तन करके आगे मान लीजिए कि इस बार कोई पॉलिसी लागू की गई, तो ये मॉडल कहता है कि जब हम अगली बार कोई पॉलिसी लागू करें तो थोड़ा सा चेंज कर दें। अगला है ग्रुप मॉडल। इस मॉडल के अनुसार जो public policy है वो समूह संघर्ष का परिणाम है। Public policy is a result of group struggle. अब देखिए, समाज में कई सारे ग्रुप्स होते हैं, अलग-अलग ग्रुप्स होते हैं जिनके हित एक दूसरे से अलग होते हैं। जैसे कि जो कस्टमर्स का ग्रुप है वो उनकी जो इंटरेस्ट है वो अलग, दुकानदारों का जो ग्रुप है उनका जो ग्रुप है वो अलग। तो ऐसे कई सारे ग्रुप्स हैं समाज में जिनके इंटरेस्ट एक दूसरे से मिलते भी हैं, अपोजिट भी हैं। तो ये सभी ग्रुप्स अपनी अपनी मांग करते हैं और इस कारण से इनमें संघर्ष देखा जाता है इनकी मांगों में।
तो इनकी मांगों को संतुलन बैठाते हुए, इनकी मांगों में एक बैलेंस रखते हुए public policy बनाई जाती है। तो इसीलिए कहा गया है कि जो public policy है वो ग्रुप स्ट्रगल का रिजल्ट है कि ग्रुप स्ट्रगल हो रहा है, ग्रुप्स डिमांड्स कर रहे हैं तो स्ट्रगल हो रहा है। उस स्ट्रगल को ख़त्म करते हुए उसका क्या रिजल्ट निकल रहा है कि public policy बनाई जाती है उन सभी ग्रुप्स को संतुष्ट करने के लिए। अगला है सिस्टम मॉडल। देखिए सिस्टम मॉडल थोड़ा सा हार्ड है, इसे डेविड ईस्टन ने विकसित किया था, डेवलप किया था। और ये जो इसका जो कोर पॉइंट है वो है कि सिस्टम मॉडल में public policy को एक पॉलिटिकल सिस्टम के रूप में देखा जाता है। मतलब लोक नीति को एक राजनीतिक प्रणाली के रूप में माना जाता है, यही इसका एक कोर पॉइंट है। अब यहाँ पर जो पॉलिटिकल सिस्टम है उसका मतलब है कि पॉलिटिकल सिस्टम ऐसा है यहाँ पर कि इसमें कई सारी मांगें सामने आती हैं, डिमांड्स आती हैं और लोग मांग करने के साथ ही साथ सरकार की नीति का समर्थन भी करते हैं। सरकार जैसे कि टैक्स देना, वोट डालना, कानून का पालन करना, तो इस तरह लोग समर्थन भी देते हैं इंस्टीट्यूशंस को और मांग भी करते हैं। बाकी इसका कोर पॉइंट यही है कि लोक नीति को, public policy को एक पॉलिटिकल सिस्टम के रूप में माना जाता है। अगला है गेम थ्योरी, खेल सिद्धांत। ये सिखाता है कि किस तरह से एक कॉन्फ्लिक्ट की सिचुएशन में, एक संघर्ष की सिचुएशन में रैशनल डिसीज़न लिया जा सकता है, एक अच्छा डिसीज़न लिया जा सकता है। मान लीजिए कि जैसे कि अब वॉर हो गया है, युद्ध हो गया है, तो ऐसी सिचुएशन में जो ये गेम थ्योरी है वो अप्लाई की जाती है। उस गेम थ्योरी सिखाती है कि किस तरह से युद्ध के दौरान, शांति के दौरान हमें अपनी नीति बनानी चाहिए, पॉलिसी बनानी चाहिए, किस तरह से हमें न्यूक्लियर वेपन्स का यूज़ करना चाहिए, इससे रिलेटेड क्या पॉलिसी बनाई जाए, इंटरनेशनल डिप्लोमेसी कैसे की जाए, यूएन में किस तरह से बार्गेनिंग की जाए, और कोई भी पॉलिटिकल सिचुएशन है उसमें किस तरह से रे-, रैशनल डिसीज़न लिया जाए, ये यही सिखाता है। तो I hope friends ये मॉडल्स आपको समझ में आ गए होंगे। फ़िलहाल आज की इस video में इतना ही, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें। Thank you.